हालो प्रेंड मैं मुन्ना रेजक वेश्वेंगल कोलकाता से बोल रहा हूं मुन्ना LCD LED में आपका स्वागत है दोस्तों आज का टोपिक है यह हमारी एंड्रोड बोनेक है जो की इसकी सॉप्टेर कैसे अपग्रेट की जाती है यानि कैसी इसकी रेजुलेशन चेंज की जाती ह जो हमारे पस् एघवी ए जिसकी सॉप्टेर जो है वह रॉंग एस आप देह सकते हैं व्यूद coeur है इसकी डेठील अपटली लेशन की प्रब्लम है हाला कि हमारे पास बहुत सारे बंदे ने कॉल करके बोला कि सर यह जो एंड्रोड वाली बोड होती है यह स्मार्ट बोड होती है उसकी सॉप्टेर कैसे अब अब्डेट की जाती है जो कि बहुत सारी फाइल में रहती है वह बीन फाइल दो रहती है टे होता है उसको हम फार्म वाईर कहते हैं जो कॉंप्टर या प्रोग्रामर से होता है उसको फ्लास फायल कहते यह आपको चीज दो चीज यादर मॉल सकते हैं और मेरो होती है जो की USB से अब्डेट नौत डिया हो हमारी ट्रेंग मुंबई में होने वाली है आप उसके लिए आप रेजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और हमारे मुंबई के लिए हमारे अंगराइजर है असोग धानु मुंबई से सिर्वे मुंबई के लिए आप नंबर नोट कर सकते हैं अगर मुंबई में आपको टेनिंग लेनी हो तो आप असोग धानु से कॉल कर सकते ह है दूसरा हमारा नंबर है अगर बात में आई तो आप हमसे भी कॉंटेक्ट कर सकते हैं अपना करा सकते हैं मुंबई के लिए आए हम लोग आप टॉपिक पे चले हमारी टॉपिक आज की अपडेट कैसे की जाती है तो यह चीज आप लोग देख ले यह हमारी एभी में लगा हुआ है तेकिने इसकी पिक्चर नहीं आ रही है और इसकी डबल एभी है यानि एभी 1 और एभी 2 और इसकी रेजिलेशन भी दूसरी है कि आप दे सकते हैं इसकी रेजिलेशन कैसे लिए है कि साइड में कटी हुई आ रही है कि देख रहे हैं दोस्तों यहां से वाइस्टेंटी विए देखें सब यह रेजिलेशन की प्रॉबलम हो जाएगी या इसकी पिक्चर आगे-पिछे हो जाएगी मैंने एक रेजिलेशन इसकी रखी है फुल एजडी और एक रखी है एजडी हाला कि यह बोड जिस नंबर की है आप यहां पर लाइए कैमरा यहां पर लाइए यह देख सकते हैं यह टीपी डॉट इसकी अभी तो मार्केट में फुल एजडी वाली सब्टर आई है क्योंकि यह जो बोड है यह हमारी कोंबो इसमार्ट बोड है बहुत ही अच्छी बोड है यह हमारी चलीस से एभव यानि 65-55-60 इंची जितनी बड़ी हमारी पैनल होगी इसकी रेजलेशन इसमें मैच होती है जिसकी चालिस के होने के बाद ही हमारी एजडी फुल एजडी में चली आती है इसलिए इसकी सॉप्टर जो है एवेलेवल फुल एजडी में लेकिन इसको मैंने एक सॉप्टर डाली है जिसकी बोड होगी PC सब एक ही नंबर रहेगा लेकिन PC 801 इसकी प्रॉब्लम है आपको सिंगल भी मिलेगी यहाँ पर डॉबल भी मिलेगी नहीं इसकी सॉप्टरेड अपडेट करने में कोई जमला नहीं है दोस्ते कितने लोग बोलते हैं कि इसकी पावर की अपकरो अन करो यह सब कुछ नहीं करना है आपको शरिफ हाईल में जाना है यह हमारी देख सकते हैं आपने लाइब दिखा रहा हैं कोई छेरसर नहीं कर रहा यहां लिए दोनों हमारी कीपेड और सेंसर है और इसको हमेशा याद रखना होगा कि स्लॉट वन मैंने इस भी वन और येस भी टू होती है हमेशा अपडेट या अपग्रेड जो है वह वन में ही होगा मैंने इसको वन में डाल दिया सुर्इ याली तेरहो Чॉय सखें है लिए इसको दीए मैंने बाल दोब कोई भी बुर्टम कोई यह नहीं किवा कि इसको लाइन दे दिया वह बहुत सेकंड में बहुत जल्दी जल्दी अभी आपको देख रहा है कि वह एक सेकंड में बहुत बार ही यानि वह कि इसका मतलब है कि अब मैं अप्ग्रेट हो गया हूँ अब मेरे को रिमूब करके ओके करें अब आप दे सकते हैं कि यह भी भी ओन ओफ ओन ओफ ओन फोर यह कि ऐसा ही हमारे ट्रेनिंग में यह सब ट्रेनिंग में हम फुल डिटेल्स अपने लोगों बताता हूं कि आखिर यह में सी क्या होती है इसे किया जाता है गलत अगर शॉप्ट्वर लग जाए तो डेट हो जाती है है और हमारी जीतनी स्मार्ट बोड है उसकी सॉप्ट्वर कैसे हम लोग अपडेट करते हैं अपग्रेट करते हैं या रेजलेशन चेंज करते हैं किसी भी परकार की कोई भी एंड़र बोड हो या कंपनी वाली हो या हमारी इन्वर्सल टाइप की हो अब देखिए एक कितिनी जल्दी जल्दी हो रही है आगे एक सेकंड में एक बार होती थी अभी एक सेकंड में लगबग हमको लग रहा है दो तीन बार हो जा रही है यानि यह कंप्लीट हो गई अब मैं इसको अपने टीवी को अफ करके फिर इसको अन करूंगा देखिए हमारी सौप्टर इसने अपडेट कर दी इसकी यह वाली रिमूट काम करेंगी दोस्तों यह वाली हमारी मतलग इन्वर्सल टाइप चाइना आती है ना यह वर्क करेंगी यह वाला आप देश सकते हैं इसे यह रिजुलेशन है हाजार असी वाली एजुलेशन है जिसको हम लोग फूल एजडी बोलते हैं और यह एजडी वाली के लिए दोनों में हमारी एजडी और फूल एजडी है लेकिन इसकी एजडी नहीं आती है अभी तक नहीं आई है अगर वह आ जाएगे क्योंकि बढ़ी सेट में बहुत कुछ देश समय लेती है क्योंकि नया अभी अप्ग्रेट हुआ है यह अपने आप सब इस्टॉल होकर अपने आप वह आएगी दोस्तों आप लोग से रिक्वेश्ट है कि आप लोग सिर्फ टेनिंग परपस ही हमको कॉल करें फोल फाइनिंग के लिए कॉल ना करें क्योंक हैं कि मैं नहीं चाहता हूं कि आप लोग फोर्स करके और फिर आप लोग दुख दुखी होय इसलिए मैं आप लोग से रिक्वेश्ट करता छों की आप शिरीफ ट्रिंसी परपर होकर करें अगर ट्रींग लेनी है तो आप और मोंबैGot मैं ट्रेनिंग लेनी हो तो आशौक पचानु को कॉल करें कि वह और अरोगनाइजर है और आपको सही से बता सकते यहां पर देखाई नपकें सब्सक्राइब इक वह ब खनर स्प्राजा से कटिक्स लेती है कैने इंस्ट्रोल होने में करेंगे स्कैनिंग करेंगी स्कैनिंग कर रही है यहां पर देखें एक दो तीन चार चार है दूसरा में गई यहां पर चलिया है अब हमने इसको नो प्रोग्राम केंसिल कर दे रहे हैं इसको सब एक्जिट कर दे रहे हैं एक्जिट करने के बाद हम सोर्स में जा रहे हैं यहां पर एवी वान एवी टू आ रही है कि देखेंस बस तो हमारी इसमें है सेटर वक्स होन है क्या है कि इसकी रेजिलेशन कितनी लगी है कौन सी है यह बोड में तो इसकी पिक्चर भी उल्टा आ रहा है इसको मिरोड से ठीक करना पड़ेगा हमारी इसकी सार्विस मूड है मेनू वान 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 वोर सेवन आपको यह मेनू वान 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 वोर सेवन बहुत ज्यादा जल्दी प्रेस करना होगा यहां पर देखिए हमारी बोड टाइप है कौन सी सॉप्ट्र मैं ने यूज किया हूँ यहां पर देख सकते हैं दोस्तों यहां पर आप गौर करिए देखिए यहां पर क्या यहां पर दिखा रहा है यहां पर क्या दिखा रहा है यहां आपको अपडेट करके दिखा रहा हूं इससे क्या प्रॉबलम हो देखिए दोस्तों मैंने इस को दूसरी वाली फाइल डाली है कि यहां यहां देखा हुआ है कि तेरो श्यासट वाली और भी मैंने दूसरी रेजुलेशन डाली दूसरी गोड़की कि यहां पर देखिए यहां पर देखिए कौन सी मैंने फाइल कर रही है कि मैंस 338 पीवी एट जीरो वाल यह मैंने है अब फूल दी वाली करने से चलेगी वर्क होगी लेकिन यह भी काम नहीं करेगी बाकी सब शाव करेगी अभी काम नहीं करेगी ₲ और यह उसके वालत देखिए रहे हैं मैं अर्यचित करके देखा रहा हूं ए Bunu और और यहां पर हमारी ए वन सिंगल भी आ रही है लेकिन इसकी कौन सी रेजुलेशन चड़ी है इन्होंने गलत रेजुलेशन यूच किया था जो मैंने उनको बोला कि ऐसे चेक करना चाहिए ठीक है दोस्तों